Gujarat BJP में बगावत, दिग्गज नेता ने दिया इस्तीफा। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल के खिलाफ पार्टी में गुस्सा। दक्षिण Gujarat में बीजेपी को हो सकता है बड़ा नुकसान। Gujarat को बीजेपी का सबसे मजबूत गढ़ माना जाता है। पार्टी यहां 25 साल से सत्ता में है, लेकिन अब ये गढ़ दरकता हुआ दिखाई दे रहा है। पार्टी के अंदर बगावत भड़कती दिख रही है, नेता इस्तीफा दे रहे हैं, वहीं एक दूसरे पर आरोपों का खेल तेज हो गया है और अब एक और दिग्गज नेता ने बीजेपी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। तो क्यों मोदी के घर बीजेपी में मची है बगावत, इस रिपोर्ट में करेंगे विस्तार से चर्चा। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप सभी का हमारी Special Report में बहुत बहुत स्वागत है। Gujarat बीजेपी अध्यक्ष सी आर पाटिल मुश्किल में दिखाई दे रहे हैं। दक्षिण Gujarat में उनके खिलाफ पार्टी के अंदर जबरदस्त गुस्सा दिखाई दे रहा है। हाल ही में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पर नेताओं के विभागों के आवंटन में भ्रष्टाचार के आरोप लगाए गए थे। इसे लेकर बीजेपी विधायक संदीप देसाई ने एफआईआर दर्ज कराई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि पार्टी अध्यक्ष को बदनाम करने की साजिश की जा रही है। देसाई की शिकायत पर बीजेपी के तीन नेताओं को गिरफ्तार किया गया। इसके बाद से साफ हो गया कि Gujarat बीजेपी में बगावत के हालात बन रहे हैं और अब पार्टी के प्रदेश सचिव प्रदीप सिंह वाघेला के इस्तीफे की खबर आ गई है। Gujarat में बीजेपी के प्रदेश महासचिव प्रदीप सिंह वाघेला ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। कौन है प्रदीप सिंह वाघेला? प्रदीप सिंह वाघेला को पार्टी में बेहद प्रभावशाली माना जाता है। वाघेला पर Gujarat में संगठन और सत्ता के शक्ति केंद्र कमलम की जिम्मेदारी थी। इस्तीफा दिए जाने के बाद उन्होंने कहा, अगले कुछ दिनों में सब कुछ ठीक हो जाएगा। Gujarat में पिछले चार महीनों में ये दूसरे महामंत्री की विदाई है। वाघेला के इस्तीफे को लेकर पार्टी के नेताओं ने चुप्पी साध ली है, लेकिन उनके इस्तीफे की पुष्टि जरूर कर दी है। जल्द ही पार्टी की ओर से इस मामले पर कोई बयान आ सकता है। वाघेला का इस्तीफा ऐसे वक्त पर आया है जब पार्टी लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटी है। इसी साल अप्रैल में महासचिव भार्गव भट्ट को पार्टी आलाकमान ने पद से हटा दिया था। भार्गव की जगह किसी और की नियुक्ति अभी तक नहीं हुई है। Gujarat बीजेपी में महासचिव के चार पद हैं। वाघेला के इस्तीफे के साथ पार्टी में केवल दो महासचिव रजनी पटेल और विनोद चावड़ा रह गए हैं। ऐसे में पार्टी के कामकाज पर भी असर दिखने लगा है। Gujarat में 2024 लोकसभा चुनावों की तैयारियों में जुटी बीजेपी में अंतरकला देखने को मिल रही है। बीजेपी प्रदेश प्रमुख सी आर पाटिल के खिलाफ पर्चा कांड के बाद अब Gujarat बीजेपी के सबसे ताकतवर प्रदेश महामंत्री प्रदीप सिंह वाघेला की विदाई हो गई है। छात्र जीवन से राजनीति में आए वाघेला की विदाई के पीछे कई तरह की चर्चाएं हो रही हैं। चर्चा है कि एक जमीन सौदे में नाम आने के बाद उन्हें इस्तीफा देने को कहा गया था। इसकी जांच Gujarat पुलिस की एसओजी कर रही है। खबरों के मुताबिक प्रदीप सिंह वाघेला ने प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल के कहने पर सात दिन पहले ही इस्तीफा दे दिया था। हालांकि कमलम यानी बीजेपी प्रदेश हेड ऑफिस में उनके प्रवेश पर प्रतिबंध नहीं है। तो वहीं दूसरी ओर प्रदीप सिंह वाघेला के इस्तीफे की पुष्टि करते हुए कहा कि वो अग्नि परीक्षा से निकलकर बाहर आएंगे। प्रदेश बीजेपी में वाघेला सी आर पाटिल के बाद सबसे शक्तिशाली थे। पिछले दिनों राज्य बीजेपी के प्रमुख को बदलने की जब अटकलें लगी थी तो प्रदीप सिंह वाघेला फ्रंट रनर के तौर पर उभरे थे। हालांकि पार्टी ने प्रदेश में बदलाव नहीं किया था। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले दस दिनों में Gujarat बीजेपी में बड़े बदलाव हो सकते हैं।
जैसे जैसे लोकसभा के चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे Gujarat बीजेपी की अंतरकला भी सामने आ रही है। सूरत में पर्चाकांड में एक पूर्व मंत्री और मौजूदा बीजेपी विधायक और बड़े नेता की छवि रखने के पीए के खिलाफ एफआईआर की थी। आरोप है कि उन्होंने सीआर पाटिल, बारडोली सांसद प्रभु भाई वासावा और चौरासी से पहली बार चुने गए संदीप देसाई को बदनाम करने की साजिश रची और पर्चा कांड किया। इससे पहले वडोदरा में बीजेपी बनाम बीजेपी हुआ था। इसमें पार्टी ने मेयर पर गंभीर आरोप लगाने के आरोपी अल्पेश लिम्बाचिया को छह साल के लिए निकाल दिया था। साबरकांठा में पार्टी के मैंडेट के खिलाफ सहकारी बैंक के चुनाव में नेता चुनाव में लड़ गए थे। 2024 चुनाव से पहले Gujarat की सत्ता पर काबिज बीजेपी इस वक्त दबाव में नजर आ रही है। लगातार हो रहे इस्तीफों ने भी बीजेपी को सवालों में ला दिया है और ऐसे में राहुल गांधी ने भी अपनी भारत जोड़ो यात्रा पार्ट टू का भी ऐलान कर दिया है। इस बार राहुल गांधी अपनी यात्रा के दूसरे चरण का आगाज Gujarat से ही करने जा रहे हैं। इससे साफ है कि इस बार 2024 में Gujarat के चुनावी समीकरण बदल सकते हैं। मोदी सरनेम मामले में राहुल गांधी की सजा पर सुप्रीम कोर्ट से लगी रोक ने देश की चुनावी राजनीति में एक नया मोड़ ला दिया है। लोकसभा सदस्यता बहाल होने के बाद राहुल गांधी फिर से देश की राजनीति के केंद्र में आ गए हैं।
यहाँ पे देश के सब ऑपोजिशन की पार्टियाँ आई हैं, एक साथ मिलकर हम बीजेपी को हराने जा रहे हैं। पूरा देश समझ गया है कि नरेंद्र मोदी जी बीजेपी का मतलब सिर्फ दो तीन लोगों को फायदा पहुंचाना, देश का पूरा का पूरा धन उनके हवाले करना। कांग्रेस का मतलब गरीबों के साथ खड़ा होना, गरीबों के साथ मिलना, गले लगना और गरीबों के लिए काम करना। एक तरफ कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो वाली विचारधारा और दूसरी तरफ बीजेपी आरएसएस की भारत तोड़ो वाली विचारधारा, ये लड़ाई है। हम नफरत से लड़ते हैं, इसलिए हम मोहब्बत की बात करते हैं। जैसे ही कांग्रेस पार्टी एक साथ खड़ी हो गई, वैसे कर्नाटक में बीजेपी गायब हो गई। और मैं आपको इस स्टेज से कह रहा हूं, तेलंगाना में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में आपको बीजेपी नहीं दिखाई देगी, कांग्रेस पार्टी जीत के दिखाएगी।
राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पार्ट टू शुरू होने जा रही है। ये यात्रा सितंबर या अक्टूबर महीने में Gujarat के पोरबंदर से शुरू होगी। इस यात्रा के जरिए राहुल का निशाना Gujarat पर होगा, जहाँ 25 सालों से बीजेपी का कब्जा है। Gujarat लोकसभा की 26 सीटों पर भी बीजेपी का कब्जा है। ऐसे में राहुल गांधी के सामने अपनी यात्रा के दूसरे चरण में बीजेपी के इस मजबूत किले को तोड़ना होगा। शायद यही वजह है कि इस यात्रा का आगाज महात्मा गांधी की जन्मस्थली पोरबंदर से किया जा रहा है। Gujarat से होते हुए ये यात्रा राजस्थान में प्रवेश करेगी और फिर इसके बाद मध्य प्रदेश होते हुए आगे का रास्ता तय कर सकती है। खबरों की माने तो Gujarat में राहुल कम से कम 600 किलोमीटर का सफर पैदल तय करेंगे।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कन्याकुमारी से श्रीनगर तक भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी, जिसकी देश भर में खूब चर्चाएँ हुई। अब राहुल गांधी जल्द ही भारत जोड़ो यात्रा का एक और अध्याय लिखने को तैयार हैं। इस अध्याय में Gujarat काफी अहम होने वाला है। बापू की जन्मस्थली पोरबंदर से यात्रा के दूसरे चरण के आगाज से ही बीजेपी में खलबली मच गई है।
कुछ तो कर्नाटक के बारे में बोलिए। इस दुनिया में सिर्फ नरेंद्र मोदी नहीं है, बाकी लोग भी हैं। अपने नेताओं की बात कीजिए, कर्नाटक की बात कीजिए। सत्तर परसेंट आप अपनी बात कीजिए, तीस परसेंट कर्नाटक की बात करिए। हम मान जाएँगे, हम एक्सेप्ट कर लेंगे। आप आधा घंटा बात करो, एक घंटा बात करो, सत्तर परसेंट टाइम आप खुल के अपनी बात करो। कांग्रेस ने मेरे साथ ये किया, वो किया, मैं बहुत उदास हूं, मेरे बहुत बड़े मित्र हैं, अदानी जी का बहुत अच्छा रिश्ता है मेरा, जो बोलना है आप बोलो। और फिर तीस परसेंट कर्नाटक के युवाओं की बात बोलो, कर्नाटक की महिलाओं की बात करो, कि कर्नाटक के किसानों की बात करो, आप क्या करने जा रहे हो वो बोलो। आप सब यहां आए, इसके लिए दिल से आपको धन्यवाद।
क्योंकि Gujarat में इस वक्त बीजेपी सबसे ज्यादा मजबूत है। दिसंबर में हुए विधानसभा चुनावों में पार्टी ने करिश्मा करते हुए एक सौ बयासी में से एक सौ छप्पन सीटें बीजेपी ने जीती थी, कांग्रेस ने सत्रह और आम आदमी पार्टी पांच सीटें ही जीत पाई थी। तीन निर्दलियों के साथ एक सीट समाजवादी पार्टी को मिली थी। इसके बाद भूपेंद्र पटेल राज्य के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने थे। प्रदेश संगठन की कमान इस वक्त नवसारी से सांसद सी आर पाटिल के पास है। उन्होंने 2024 के चुनाव में 5 लाख के अंतर से क्लीन स्वीप करने का ऐलान कर दिया है। 2024 की जंग राहुल बनाम मोदी होने वाली है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है। ऐसे में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पार्ट टू उनके व्यक्तित्व में और निखार लाएगी। वहीं आम लोगों के साथ राहुल का जुड़ाव कांग्रेस की ताकत में इजाफा करेगा। तो ये थी हमारी Special Report. आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।